यामी गोतम की एक मूवी आई है जिसका नाम है आटिकल 320 अब इस मूवी को लेकर काफी रहा बाते चल रही है कि ये मूवी एक प्रपरगंडर मूवी है और इस मूवी में हमें एक विशेल धर्म को लेकर हेट देखने को मिला है तो चले जानते है क्या कर ये मूवी कैसी है और इसमें हमें क्या-क्या देखने को मिला है और क्या सच में जो भी बाते चल रही है वो सब मूवी में देखाया गया है तो जो कुछ भी आटिकल 320 के वाज़े से हुआ था उसी को लेकर इस मूवी की स्टोरी है लेकिन मैं आपने में पहले बता दे रहा हूं कि इस मूव के स्टोरी के वारे में तो इस मूवी के स्टोरी में हम यही दिखाया गया है कि आटिकल 370 कैसे हटा था और उसको हटाने के लिए सरकार ने क्या-क्या काम किया था और सरकार के रावा कश्मीर में ग्रॉंड लेवल पर क्या चल रहा था यह सारे चीजों को मूवी काफी जो कि अगर आप ऐसे समझना चाहोगे तो आपको काफी रा कटना है यह का सामना करना पड़ेगा इसलिए मूवी में जो चीज़ा समझाने का तरीका है वो बिल्कुल ही एक यूटूब वीडियो जैसा है जिसको देखने के बाद आपको हर बात किलियर हो जाएगी क्या हो है और वो कैसे हो रहा है बिल्कुल उसी तरह से जैसे कि आप स्कूल में कोई मैथ को समझ नहीं पाते हो लेकिन वहीं पर घर आकर आप यूटूब वीडियो देखते हो तो आपको सारे सीज़ा समझ में आने लगती है तो उसी चीज़ को इस मूवी में इस्तमाल किया गया ह इसके लावा इस मूवी में जो कास्टिंग थी ने अक्टरस की वो काफिर अजबरदस थी क्यूंकि मूवी के जो सभी अक्टरस थे ने उन्हें अपने परफॉर्मस सेक्टम 100 लेवल पर दिया है जिनको देखकर लगता है कि हाँ यह होता एक असली परफॉर्मेंस अब चा इस मूवी में मोदी जी और अमित सा भी थे अरे अरे रियल में नहीं थे वो लोग उनके क्या एक्टर था इस मूवी में और दूसरे एक्टर ने उनके क्या एक्टर को प्ले किया है तो पहले बात करते हैं मोदी जी के बारे में जिसको प्ले किया है आरून गोविल जी ने वहीं पर जिस बंदेने आमिट साह का एक्टर प्ले किया है जिनका नाम है किरन कर मार कर इन्होंने अपने का एक्टर को काफी अच्छे जब प्ले किया है और इनका काम मुझे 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 पसंद आया है तो इसको उने मुवी में बाख खुबी निभाया है, साथ ही में इस मूवी में पुल्वावा अटैक को भी देखाया गया है, और वो कैसे लिंक था अटिकल 377 से, इसको भी बहुत अच्छा से बताया है इस मुवी में, बाकि जो लोग भी ऐसा कह रहे हैं, कि इस मुवी में क क्या हूँगा कि आप इस मुवी को देख आजे, बिल्कुल भी मत समझना कि असा ही कुछ हुआ था, क्यूंकि देखो यह एक मुवी है, और इसमें कई सारे चीजों को फ्रिक्सिनलाइस किया जाता है, ताकि पब्लिक को इसको देखने में मजा है, और पब्लिक को इंटेट आपको इस वीडियो में कुछ भी पतना है हो, तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना मैं मिलूँगा आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए जाएंट